Hello all TradeHub plus इस डिजिटल एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम अंडरस्टैंड करेंगे कि हमें TradeHubPlus के ऊपर कैसे Registration करना है। उसके लिए पहले हमें गूगल में जाके TradeHubPlus सर्च करना है। सर्च करने के बाद यहाँ पर TradeHubPlus शो हो रहा है। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमारी वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो जाती है। यहाँ पर हमें Register के ऊपर क्लिक करना है। Register के ऊपर क्लिक करने के बाद क्रिएट योर अकाउंट का नया पेज ओपन हो जाता है। सबसे पहले आपको यहाँ पर एफिलेट आईडी डालना है। एफिलेट आईडी डालने के बाद एफिलेट नाम यहाँ पर शो होता है। इसके बाद आपको जिसका आईडी लॉगिन करना है, यानी कि जिसका Registration आप यहाँ पर कर रहे हो, उसका नाम आप यहाँ पर डालेंगे। जैसे कि फर्स्ट नेम यहाँ पर आपको डालना है, उसके बाद मिडल नेम, अगर मिडल नेम नहीं है तो उसे नहीं डालना है, और उसके बाद यहाँ पर लास्ट नेम डालना है। यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालना है। आपको वही ईमेल आईडी डालना है जिस ईमेल आईडी का पासवर्ड आपको पता है। अगर आप ईमेल आईडी का पासवर्ड नहीं जानते हो तो ऐसी ईमेल आईडी यहाँ मत डालिए। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ पर आपको मेल या फीमेल सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको सिटी डालना है। यहाँ पर एड्रेस डालना है। यहाँ पर आपको जिप कोड यानी कि पिन कोड डालना है। यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है। पासवर्ड में पहला लेटर कैपिटल रखना है, उसके बाद एक स्पेशल कैरेक्टर और उसके बाद न्यूमेरिक वैल्यू डालना है। For example Sharad at the rate twenty four, इसमें एस कैपिटल है, एट द रेट एक स्पेशल कैरेक्टर है और न्यूमेरिक वैल्यू 24 है। यही पासवर्ड आपको कंफर्म पासवर्ड में डालना है। इसके बाद आपको I accept term and condition को एक्सेप्ट करना है और नीचे जो कैप्चा दिया है उसे टाइप करना है और Register के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो आपका Registration कंप्लीट हो चुका है और Registration डिटेल्स यहाँ पर शो हो रहे हैं, जैसे user name, password, sponsor user name and registration date. Registration होने के बाद आपको ईमेल वेरिफिकेशन कर लेना है और उसके बाद लॉगिन करना है, तो उसे पहले कर लीजिए। सो आई होप ये Registration वीडियो आपको समझ में आया होगा, तो इसे प्रॉपरली अंडरस्टैंड करिए और इसके अकॉर्डिंग आप Registration कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम अंडरस्टैंड करेंगे कि हमें आईडी कैसे एक्टिव कर लेना है। So thank you very much, have a nice day, thank you.